शराब नीति केस में गिरफ्तार दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal की ईडी रिमांड 28 मार्च को खत्म हो रही है। आज दोपहर दो बजे से पहले उन्हें राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया जाएगा। केजरीवाल को ईडी ने 21 मार्च को अरेस्ट किया था और 22 मार्च को उन्हें ट्रायल कोर्ट में पेश किया गया। कोर्ट ने केजरीवाल को 28 मार्च तक ईडी की हिरासत में भेज दिया था और इसी बीच केजरीवाल ने 23 मार्च को अपनी गिरफ्तारी और राउज एवेन्यू कोर्ट के रिमांड के फैसले को दिल्ली हाईकोर्ट में चुनौती देते हुए फौरन सुनवाई की मांग की थी। 27 मार्च को दिल्ली हाईकोर्ट ने केजरीवाल को राहत देने से इनकार कर दिया। मामले पर अगली सुनवाई 3 अप्रैल को होगी। उधर जेल में रहते हुए सीएम पद से इस्तीफा नहीं देने को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट में एक जनहित याचिका दाखिल की गई है। दिल्ली हाईकोर्ट के एक्टिंग चीफ जस्टिस मनमोहन की डिविजनल बेंच आज इस मामले में सुनवाई करेगी।